Party के लिए party में स्वागत करेंगे।
मित्रों, आज ये हर्ष का विषय है कि भारतीय जनता party का हमारा जो परिवार है इसमें और बढ़ोतरी हुई है और आज हमारे Haryana के नेता श्री Kuldeep Bishnoi, जो पूर्व में, जैसा हमको जानकारी है कि दो बार ये सांसद भी रहे हैं और चार बार विधायक भी हुए हैं। अभी कल तक ये विधायक थे, लेकिन कल इन्होंने Congress party के विधायक पद से अपना त्यागपत्र दिया है और आज जो है इन्होंने भारतीय जनता party ज्वाइन की है। मैं Haryana भारतीय जनता party में इनके आगमन पर स्वागत करता हूं। बड़े परिवार में शामिल हुए हैं। इसी प्रकार इनकी धर्मपत्नी श्रीमती Renuka Bishnoi, ये भी राजनीतिक तौर पर सक्रिय हैं। पूर्व में ये दो बार विधायक रही हैं, हांसी से और आदमपुर से। तो इस प्रकार से दोनों का ही आज भारतीय जनता party में शामिल करा करके उनको स्वागत किया है। हम जानते हैं कि Kuldeep Bishnoi जी का यह परिवार एक राजनीतिक परिवार, पुराना परिवार है। इनके पिताजी चौधरी भजनलाल जी Haryana के मुख्यमंत्री रहे हैं और Haryana की राजनीति में बहुत सक्रिय भूमिका, Haryana के विकास में एक सक्रिय भूमिका उन्होंने निभाई है। उनके बाद इन्होंने भारतीय जनता party के साथ मिलकर के, और वैसे तो बहुत पहले से इच्छा जताई थी कि मिलकर के हमको चलना चाहिए। एक समय अपनी इन्होंने अलग से party भी बनाई थी हजका नाम से। चुनाव भी हम लोगों ने एक इकट्ठा लड़ा था। किन्हीं कारणों से उस समय तो सारी बातें ठीक से आगे नहीं बढ़ पाई, लेकिन अब कुछ वर्षों के बाद इनके साथ लगातार संपर्क हमारा बना हुआ था। इन्होंने हमारा सहयोग भी किया। अभी जब राज्यसभा के चुनाव हुए थे तो उसमें बहुत कांटे की टक्कर थी Haryana में। एक सीट तो हमारी सुनिश्चित थी, दूसरी सीट पर बड़ी कांटे की टक्कर थी। उस समय इन्होंने खुलकर के कहा कि मैं श्री नरेंद्र मोदी जी की नीतियों में, भारतीय जनता party की विचारधारा में मैं बहुत प्रभावित हूं और मैं शामिल होना चाहता हूं, मैं आपका सहयोग करूंगा। इन्होंने आश्वासन दिया और उस आश्वासन पर ये खरे भी उतरे। इन्होंने खुल करके घोषणा की कि मैं Congress के कैंडिडेट को समर्थन नहीं दूंगा।
उसी समय से कयास तो सब लगाए जा रहे थे, क्योंकि इतना खुल करके जब इन्होंने कहा है तो निश्चित रूप से ये भारतीय जनता party में ज्वाइन करेंगे। अब दस पांच दिन थोड़ा बातचीत में कर, करने में थोड़ा देरी भी हुई, लेकिन जब बातचीत में अंत में इनका कहा कि ठीक है मैं तैयार हूं, जब भी आप कहेंगे मैं इस्तीफा दूंगा। मैंने पूछा कोई आपकी शर्त? कहने लगे कोई शर्त नहीं, क्योंकि राजनीतिक पार्टियों में इस प्रकार की बातें चलती रहती हैं। उनका मैं बिना शर्त आऊंगा और मेरा मान सम्मान, मैंने कहा आप ही का नहीं, आपका भी, Renuka जी का भी, और पूरे जो कार्यकर्ता आपके साथ भारतीय जनता party ज्वाइन करेंगे उन सब का मान सम्मान ये रखा जाएगा। हमने अपने party में विचार करने के बाद आज का दिन निश्चित हुआ। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने भी सहमति दी, प्रदेश अध्यक्ष जी की ओर से भी हम लोग सब सहमत हुए, इकट्ठे बातचीत करके, और आज भारतीय जनता party में इनको ज्वाइन कराया है। मैं पुनः इन दोनों का, बल्कि पूरे परिवार का, क्योंकि इनका बेटा वो भी थोड़ा थोड़ा पॉलिटिक्स में आगे बढ़ने लगा है, क्या नाम, भव्य Bishnoi. तो भव्य Bishnoi भी युवा हैं, युवा साथी और हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो इनके साथ पूरा परिवार कार्यकर्ताओं का Bishnoi Bishnoi सभा में भी इनका अपना एक स्थान है। ये पूरे अखिल भारतीय Bishnoi सभा के आ, क्या संरक्षक हैं, संरक्षक हैं। तो उस नाते से Haryana में भी लाभ होगा भारतीय जनता party को, साथ साथ निश्चित रूप से राजस्थान में भी एक लाभ हमको होने वाला है और हम लोग इनका स्वागत करते हैं। और मैं आशा करता हूं कि भारतीय जनता party के नियम, अनुशासन, व्यवस्था, इसमें सब बहुत जल्दी ये रम जाएंगे। अभी आज ये स्वयं भारतीय जनता party में आए हैं, बहुत जल्दी इनके अंदर भारतीय जनता party चली जाए, ऐसी मैं आशा करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद माननीय मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जी। भारतीय जनता party के Haryana प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय ओम प्रकाश धनखड़ जी से मेरा आग्रह है कि वह भी मीडिया के साथियों को संबोधन करें।
मैं Kuldeep Bishnoi जी का, Renuka Bishnoi जी का भारतीय जनता party में स्वागत करता हूं। Kuldeep Bishnoi जी के बारे में जैसे मुख्यमंत्री जी ने कहा कि वो पूरे Bishnoi समाज के, जहां राजस्थान, गुजरात, Haryana के एक प्रमुख नेता हैं, उसके साथ साथ पैन Haryana आपकी एक अपनी पहचान है, आपके कार्यकर्ता हैं, आपके समर्थक हैं और इस नाते से जो है party को एक मजबूती इनके आने से मिलेगी। मैं अभी थोड़ी देर पहले दोड़ाराम जी इनके भाई हैं, उनको हंस रहा था कि कुणबा इकट्ठा हो गया। Bishnoi समाज की अपनी एक पूरी पहचान है। हम जानते हैं पर्यावरण संरक्षण के नाते, पशु पक्षी संरक्षण के नाते, ये भारतीय जनता party के भी इस प्रकार के विषय हैं। तो निश्चित रूप से एक जैसे मुख्यमंत्री जी ने कहा कि पहले भी हमने निकट रहकर काम किया है और अब और जो है party का ही पूरी तरह से हिस्सा हो गए हैं। और मुख्यमंत्री जी ने संकेत भी किया कि भाई party आपके अंदर आए मैं ये कहना चाहूँगा कि कुलदीप जी में बहुत सारे गुण तो हमारी party के नेताओं जैसे ही हैं, ये बहुत मृदुभाषी हैं, हमेशा मुस्कुराकर जो है बात करते हैं, बहुत सारे गुण इनसे बल्कि बाकी लोगों को भी सीखने के हैं। और ऐसी विनम्रता Renuka जी की भी है जो हमने सदन में साथ रहते हुए महसूस की है। तो एक अच्छे स्वभाव के साथ काम करने वाले नेता हैं और अपने इलाके में डिलीवरी देने का काम भी वो करते हैं। किसी प्रकार से जो भी उन्होंने काम कर, कराते हैं उसमें भी उनकी एक मैं कहूँगा कि प्राथमिकता भी रहती है और उसको संपन्न करने में भी उनको सफल रहते हैं। इस प्रकार का नेता भारतीय जनता party में ज्वाइन हुआ है तो निश्चित रूप से मैं ये मानता हूँ। और जिस प्रकार से इन्होंने कहा कि भाई अंतरात्मा की आवाज़ पर वोट करूंगा, क्योंकि Congress party में देश भर में भी Haryana में भी बहुत घुटन का वातावरण है। हमको मालूम है कि उन्होंने अपने दो दो प्रदेश अध्यक्षों को काम नहीं करने दिया गया, कार्यकारिणी तक नहीं बनाने दी। इसलिए बहुत सारी और अंतरात्माएं भी मुझे लगता है जगेंगी, क्योंकि ऐसे माहौल में रहना किसी के लिए संभव नहीं होता है जब इस प्रकार का वातावरण वहां की प्रदेश की Congress party में बना है। तो मुझे लगता है कि ये एक भारतीय जनता party के लिए एक अच्छी, मैं कहूँगा कि शामिल होना इनकी एक एडिफिकेशन है। अब भारतीय जनता party को और मजबूती हिसार जिले में भी, पूरे Haryana में भी मिलेगी और Bishnoi samaj में भी मिलेगी। मैं party की तरफ से दोनों आज की जो ज्वाइनिंग है, इनके साथ जो हजारों कार्यकर्ता ज्वाइन हो रहे हैं उनको भी आश्वस्त करता हूं party अध्यक्ष के नाते सबका उनकी सीनियरिटी के साथ विद सीनियरिटी ले रहे हैं, जो जो उनका स्थान है उस हिसाब से उनका आदर party में रखेंगे, उसी प्रकार का दायित्व देकर उन सबसे का party के काम में जोड़ेंगे। उन्हें Kuldeep Bishnoi जी का और Renuka जी का स्वागत है।
धन्यवाद आदरणीय अध्यक्ष जी। मेरा आज हमारे परिवार में शामिल हुए Kuldeep Bishnoi जी से आग्रह है कि मीडिया के सभी साथियों को संबोधित करें।
धन्यवाद। मैं भारत माता के चरणों में नमन करते हुए मैं सबसे पहले धन्यवाद करना चाहूँगा आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का, अमित शाह जी का, जेपी नड्डा जी का, माननीय मनोहर लाल खट्टर जी का, Gajendra Singh Shekhawat जी का, अरुण जी का, धनखड़ साहब को, ओम प्रकाश धनखड़ जी का, कि जिन्होंने एक साधारण से कार्यकर्ता को पूर्ण विश्वास दिलाकर एक सम्मानपूर्वक आज विधिवत रूप से मुझे भी, Renuka को भी और आप सबको जो शामिल करने की घोषणा की, इसके लिए पुनः मैं आप सबका आभार व्यक्त करता हूं। भारतीय जनता party और मेरा, जैसा मुख्य आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने भी बोला, ओम प्रकाश धनखड़ जी ने भी बताई बात कि हमारा चोली दामन का साथ था। तीन साल हमारा गठबंधन रहा, बहुत बढ़िया गठबंधन रहा, बहुत स्नेह रहा आपस में, लेकिन अंत में आके कुछ मतभेद हुए, लेकिन मन भेद नहीं हुआ हमारा। इसका प्रमाण आज आपके सामने है कि एक बार पुनः मैं इन सबसे आशीर्वाद लेने इनके बीच में आया हूं, खुद चलकर, और प्रभावित था जब पहली बार आदरणीय मोदी साहब प्रधानमंत्री बनने जा रहे थे तो आप सब ने भी, हम सब ने कितनी मेहनत से उस वक्त काम किया पूरे प्रदेश में और राजस्थान तक। हर बूथ लेवल पर भी आप में से बहुत से लोग, चाहे वो भारतीय जनता party के कैंडिडेट थे, आप लोग एजेंट भी बने बहुत श्रद्धा से। और जिस वक्त मैंने अभी दोबारा ज्वाइन करने की बात कही तो सभी कार्यकर्ता, एक भी कार्यकर्ता ऐसा नहीं था कि जिसने इस बात को विरोध किया। सबने कहा कि हम चाहे देर आए दुरुस्त आए, हमारी आत्मा हमेशा से BJP के अंदर थी। और लाजमी बात है, होनी भी चाहिए थी, क्योंकि हमारे देश के प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी साहब, मैं समझता हूं हिंदुस्तान के इतिहास में सबसे बेहतरीन प्रधानमंत्री कहूं तो गलत नहीं होगा, जो हमेशा देश के बारे में सोचते हैं, गरीब के बारे में सोचते हैं, देश की तरक्की के बारे में सोचते हैं, हर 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 वर्ग की भलाई के बारे में सोचते हैं, और जिनकी वजह से आज हमारा भारतवर्ष पूरे देश में हमारे भारतवर्ष का डंका बज रहा है। तो ऐसे महान प्रधानमंत्री से प्रभावित होकर भी मेरा मन हुआ कि क्यों ना हम भी अगर देश को मजबूत आदरणीय प्रधानमंत्री जी करना चाहते हैं, क्यों ना हम भी अपना योगदान भारतीय जनता party में जाके, उनकी शरण में जाके हम भी करें। दूसरा मेरा प्रभावित होने का कारण आदरणीय मनोहर लाल खट्टर जी की वजह से भी था। महान व्यक्तित्व के धनी हैं। मैंने अपने जीवन में बहुत से मुख्यमंत्रियों के साथ काम किया, क्योंकि लंबा चौड़ा मेरा राजनीतिक सफर रहा है, लेकिन मिलने का तरीका, काम करने का तरीका, पैशन हर चीज के बारे में, और बेदाग छवि, आठ साल कोई आदमी मुख्यमंत्री रहे तो दुनिया जहान के लांछन उन पर लग जाते हैं, सच्चे भी झूठे भी, लेकिन पाक साफ कुर्ता आज भी इनका है। इनसे भी बहुत प्रभावित होकर मैंने कहा कि क्यों ना प्रदेश आदमपुर का, हिसार का, प्रदेश का की मजबूती के लिए क्यों ना मैं भी अपना साथ अपने लोगों के साथ माननीय मनोहर लाल खट्टर जी का दूं। तो मैं एहसानमंद हूं। माननीय ओम प्रकाश धनखड़ जी साहब मेरी बड़ी अच्छी मित्रता रही जब गठबंधन था हमारा। अच्छे वक्ता हैं, अच्छे व्यक्ति हैं, और मुझे उम्मीद है कि मेरे कार्यकर्ताओं को, जैसा इन्होंने अभी कहा, और मैं प्रार्थना भी करूंगा कि मेरे को, Renuka को और भव्य को चाहे maan samman कम देना, लेकिन मेरे इन साथियों को maan samman मुझसे ज्यादा देना। मैं विशेष तौर पे धन्यवाद करना चाहूंगा दिल की गहराइयों से माननीय Gajendra Singh Shekhawat जी का, कि सबसे ज्यादा मुझे प्रेरित अगर भारतीय जनता party में आने के लिए किसी ने किया तो गजेंद्र जी ने किया। इतने डायनेमिक लीडर हैं, इतने बढ़िया लीडर हैं, इतने बढ़िया वक्ता हैं, स्पष्ट वक्ता हैं। जब भी मैं जोधपुर जाता था, इनसे मुलाकात मेरी होती है, तो हर बार ये हमेशा कहते थे, कुलदीप आप हमेशा इतनी मोदी जी की और खट्टर साहब की आप तारीफ करते हो, तो क्यों ना हमारे परिवार में शामिल हो जाते। तो मैं इनका भी आभार व्यक्त करूंगा कि मुझे प्रेरणा इन्होंने दी party में शामिल होने के लिए। और अरुण जी से मेरी आज पहली मुलाकात है, तो अगली बार थोड़ा व्याख्या करूंगा। और मैं वादा, मैं आश्वासन आश्वस्त करना चाहता हूं और वादा करता हूं सभी नेताओं से कि मेरी ओर से और मेरे सभी कार्यकर्ताओं की ओर से, चाहे वो Haryana के हैं, चाहे वो राजस्थान के हैं, चाहे वो Punjab के हैं, सभी मन से आपके लिए काम करेंगे, party को मजबूत करेंगे। हमारी कोई शर्त नहीं है, हम सिर्फ ये चाहते हैं maan samman के और प्यार के भूखे हैं, उसमें आप कमी मत आने देना। और काम में, विश्वास में और लगन में मेरे मेरे कार्यकर्ताओं से कोई कमी नहीं आएगी। एक बार पुनः आपका मैं आभार व्यक्त करता हूं।
धन्यवाद आदरणीय कुलदीप जी।